अगर आप भी उन में से हैं जनका सपना है ओफिसर ट्रेनिंग अकेडमी चन्नाई से ट्रेनिंग कम्प्लीट करके इंडियन आर्मी जॉइन करने का तो आज की वीडियो आपके लिए काफी मोटिवेशनल होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में हम देखेगे तो वीडियो को लास तक जरूर देखे और ट्रेनिंग कम्प्लीट होने के बाद उन्हें इंडियन आर्मी की डिफरेंट आर्म्स और सर्विसेज में शॉर्ट सर्विस कमिशिन दिया जाता है इन दी रैंक ओफ लेफिनेंट OTH जनई में कैडेट्स रिगरस शेडियूल फॉलो करते हैं जिसमें अकैडमी क्लासेज, फिजिकल ट्रेनिंग और मिलिटरी ड्रेल्स शामिल होते हैं अकैडमी में ट्रेनिंग करिकुलम को इस तरह से डिजाइन किया गया है जो आपकी फिजिकल और मेंटल दोनों लिमिट्स को पुश करेगी और जनई का वैदर ट्रेनिंग को भी डिफिकल्ट कर देता है इंडियन आर्मी के ओफिसर में फिजिकल स्टैमिना के साथ ही, मेंटल स्ट्रेंथ और लिडर्शिप कॉलिटीज होना काफी ज़रूरी है इसलिए अकैडमी द्वारा एक्स्ट्रा एफर्ट किये जाते हैं अकैडमी में डिवालप हुई, लिडर्शिप कॉलिटीज से ओफिसर अपनी सर्विस के दुरान आने वाले डिफरेंट चैलेंजिस को असानी से डील कर सकेगे लिडर्शिप कॉलिटी के साथ ही अकैडमी की फैकल्टीज, ओफिसर्स, कैडिट्स की, कम्युनिकेशन स्केल्स, सैकॉलिजिकल कंडिशनिंग और डिसीजन मेकिंग कैपिबिल्टीज को भी डिवैलप करते हैं और अगर आप OTS नहीं नहीं जाते हैं, तो आप लिडर्शिप और मिलिटरी स्किल्स में सबसे अच्छी ट्रेनिंग पाने का मौका खो देगे इससे पहले कि हम आगे बड़े, मैं आपको बताना चाओंगा कि क्या आप CTS exam self study के साथ क्लियर करना चाते हैं अगर हाँ तो मैं आपको CTS OTA book recommend करूँगा, इस 400 page की book से हर attempt में 20 to 25 questions आ जाते हैं, इसके साथ ही 5000 प्लस most expected MCQ से आप 10 to 15 questions अपने exam में expect कर सकते हैं, available on Amazon and Flipkart Academy में सभी cadets को basic military training तो दी ही जाती है, पर इसके साथ ही उन्हें games और sports और कई सारी co-curricular activities से भी expose किया जाता है Academy में squash, tennis, rock climbing, parasailing, martial arts, shooting, horse riding, music and dramatics, arts, creative writing, computers, boating and sailing, golf, yoga, photography, ballroom dancing, aerobics and fitness और archery समेत कई hobby club मौजूद है सभी officer cadets को term में किसी एक club को join करना mandatory है, photographic club या किसी sports के लिए cadets personal items जैसे camera या कोई sports gear यूज कर सकते है पर shooting club के लिए cadets अपना personal weapon यूज नहीं कर सकते हैं, इसके लावा exposure के लिए term break के दुरान सभी first term cadets के लिए term break के starting में adventure hikes conduct किये जाते हैं इस adventure hikes का duration 4 या 6 days होता है और similarly mid term breaks के दुरान भी selected और volunteer cadets को adventure hikes या educational tour पर भेजा जाता है तो अगर आप OTA चनाई नहीं जाते हैं तो आप ये सभी experiences को experience करने का अफसर गवा देगे OTA के cadets देश के अलग-अलग शेत्रों से आते हैं जो उन्हें अलग-अलग संस्कृतियों और परंप्राओं को समझने का अफसर देता है OTA नहीं जाने से आप new military technologies और equipment के exposure का मौका भी खो देगे OTA के पास state-of-the-art equipment और facilities हैं जो cadets को इन technologies का practical experience देने में मदद करता है ये exposure आपको सेना में सेवा गरते वक्त दूसरे से better बनाता है अगर आप OTA नहीं जाते हैं तो आप अपने fellow cadets से strong bonds बनाने का मौका खो देगे OTA के training program का मकसर सिरफ cadets की skills को develop करना नहीं है बलकि cadets के बीच team work और camera artery को बढ़ाना भी है ये रिष्टे जिन्दगी भर के लिए होते हैं और सेना में सेवा करते वक्त ये अनमोल होते हैं Finally आप officer training academy चन्नई ना join करके अपने से बड़ी किसी चीज का part बनने का मौका गवा देगे OTA चनई सिरफ एक training academy से कहीं बढ़कर है ये जीवन जीने का एक तरीका है ये एक ऐसी जगा है जहां cadet सेवा, त्याग और करतवय के बारे में सीखते हैं और ये एक ऐसी जगा है जहां वे सीखते हैं कि वो अपने से बड़ी किसी चीज का हिस्सा है तो ये थी हमारी आज की वीडियो, लाइक करें हमारी वीडियो को और हमेशा की तरह हमारी वीडियो को शेयर करते रहें, मिलते हैं अगली वीडियो में